गुड मॉर्निंग बच्चों। इंडस्ट्रियल सोशलॉजी में आज हम पढ़ेंगे measures to strengthen trade unions. Bharat में श्रम संघों को सुदृढ़ बनाने के उपाय। मीनू वाल्टर, समाजशास्त्र विभाग, सम्राट पृथ्वीराज चौहान राजकीय महाविद्यालय, अजमेर। पिछले कुछ दिनों से हम श्रम संघ पर अपना अध्ययन अध्यापन कर रहे हैं। श्रम संघ क्या है, उसकी आवश्यकता क्या है, उसके कार्य क्या हैं, और इससे पहले वाले वीडियो में हमने देखा था कि श्रम संघों के दोष क्या हैं। उसमें हमने देखा था कि किस तरह से, किन कारणों से श्रम संघ का नेतृत्व कमज़ोर पड़ जाता है, उस कारण से ये अपना प्रेजेंटेशन उतना नहीं दे पाता जितना कि उसको देना चाहिए। उसमें हमने देखा था कि स्थायी श्रम शक्ति का अभाव है, गरीबी और निम्न मजदूरी है, असंगठित करने वाली शक्तियाँ हैं, बाहरी नेतृत्व है, राजनीतिक दलों से संबद्धता है, अधिक कार्य घंटे और निम्न जीवन स्तर है, मालिकों का विरोधी रुख है श्रमिकों के प्रति, जॉबर और मध्यस्थियों का विरोधी रुख है और श्रम संघों का बाहुल्य है। यानी बहुत सारे श्रम संघ हैं जो वो आपस में ही प्रतिस्पर्धा करते रहते हैं, श्रमिकों के हितों को पूरा करने का में वो असमर्थ रहते हैं। आज हम देखते हैं कि क्या उपाय हैं जिनसे भारतीय श्रम संघों को हम सुदृढ़ बना सकते हैं। वीवी गिरी ने एक सुदृढ़ आंदोलन की आवश्यकता पर बल देते हुए लिखा है कि श्रमिकों के हितों की रक्षा करने तथा उत्पादन के लक्ष्यों को पूरा करने के लिए सुदृढ़ श्रम संघ आंदोलन बहुत ही आवश्यक है। यदि श्रम संघ इन उद्देश्यों को पूरा करने में करने की क्षमता एवं दृढ़ता नहीं है तो भारत में पूर्ण समाजवादी प्रजातंत्र के आधार पर बनाए जाने वाले औद्योगिक कलेवर की जो नीति है वो सुदृढ़ नहीं होगी। और राज्य अपने श्रेष्ठतम आदर्शों के होते हुए भी श्रमिक वर्ग को मौलिक अधिकार देने में असमर्थ रहेगा।
तो आज हम देखते हैं कि किस तरह से भारतीय श्रम संघवाद को दृढ़ करने के लिए हमें क्या-क्या उपायों की आवश्यकता है, किन-किन सुझावों की आवश्यकता है। उसमें से कुछ सुझाव आज हम देखते हैं। पहला है स्थायी श्रम शक्ति का विकास। भारतीय श्रम संघ का सुदृढ़ अगर हमें विकास करना है तो पाश्चात्य देशों की तरह ही एक स्थायी औद्योगिक श्रम शक्ति का विकास करना अत्यंत आवश्यक है। इसके लिए हमें श्रम जो पलायन की विशेषता है उसे नियमित और नियंत्रित करना होगा। कार्यों की दशाओं और आवास व्यवस्था में सुधार करना होगा, जिससे कि ग्रामीण क्षेत्रों से आए श्रमिक स्थायी रूप से औद्योगिक क्षेत्रों में रहने लगें और मनोरंजन के साधनों की व्यवस्था हो, जैसे पुस्तकालय, चिकित्सा, भर्ती की व्यवस्था में सुधार, जिस, जिससे वो लोग ठोस कार्य करना इस कदम, इस इस संबंध में हमें ठोस कार्य करना चाहिए ताकि स्थायी श्रम शक्ति का विकास हो सके। नेक्स्ट है श्रमिकों की आर्थिक दशा में सुधार। श्रमिकों जो बहुत ही गरीब हैं, निम्न मजदूरी की स्थिति में उन्हें सुधार करने के लिए आवश्यक है कि श्रमिकों को उचित मजदूरी दी जाए। जब तक हम श्रमिकों की जो जीवन दशाएँ हैं उसमें अगर हम परिवर्तन ना ला पाए या उनकी मजदूरी में उचित मजदूरी उनको ना दिला पाए तो उनका आर्थिक दशा में सुधार नहीं हो सकता। इसके साथ ही उन्हें विभिन्न प्रकार का प्रेरणात्मक भुगतान भी देना चाहिए। इससे श्रमिक की आर्थिक स्थिति में तो सुधार होगा ही, लेकिन वो नियमित रूप से श्रम संघ को अपना चंदा भी दे पाएंगे, जिससे श्रम संघों की जो वित्तीय स्थिति वित्तीय स्थिति सुधर सुधर जाएगी और अगर वित्तीय स्थिति सुधर जाएगी तो वह सुदृढ़ श्रम संघ आंदोलन का विकास होगा। नेक्स्ट है असंगठित करने वाली शक्तियों को समाप्त करना। भारत में जो असंगठित करने वाली शक्तियां हैं जिसके कारण श्रमिकों में एकता नहीं उत्पन्न हो पाती, वे हैं धर्म, भाषा, जाति, रंग भेद, वेशभूषा, जिसके कारण श्रमिकों में एकता नहीं आ पाती। इसलिए इन विघटनकारी शक्तियों को समाप्त करने के लिए श्रमिकों में शिक्षा का प्रसार करना होगा। शिक्षा के कारण श्रमिक एक दूसरे के निकट आने का प्रयास करेंगे। भारत सरकार ने श्रमिकों की शिक्षा हेतु एक केंद्रीय बोर्ड की स्थापना भी 1958 में की थी और इसकी क्रियाओं में अधिक वृद्धि करनी चाहिए ताकि श्रमिकों का मानसिक विकास हो सके।
नेक्स्ट है आंतरिक नेतृत्व। भारतीय श्रम संघ के सुदृढ़ विकास हेतु यह आवश्यक है कि श्रमिकों के नेता श्रमिकों में से ही होने चाहिए, क्योंकि औद्योगिक एवं जो तकनीकी जानकारी के कारण वे अपने मसले या अपने मामले मालिकों के सम्मुख अच्छी तरह से पेश कर सकते हैं। जैसे कहा जाता है कि अगर नेता उसी में से होगा तो वो अच्छे से जान पाएगा कि अंदर वास्तव में समस्याएँ क्या हैं। इसके लिए श्रमिकों को श्रम संगठन के अधिकारियों में अधिक हिस्सा देना, दिया जाना चाहिए तथा विधान द्वारा बाहरी व्यक्तियों को रोक लगाई जानी चाहिए। नेक्स्ट है कल्याणकारी कार्यों को प्रोत्साहन। भारतीय श्रम संघ शिकायत निवारण तथा औद्योगिक विवादों के निपटारे का कार्य करते हैं। ये एक तरह से आक्रामक कार्य है। श्रम संघों को कल्याणकारी कार्य जैसे पुस्तकालय, मनोरंजन, शिक्षा, चिकित्सा, खेलकूद इनकी व्यवस्था करनी चाहिए, जिससे श्रमिक संघ संघों में अधिक रुचि से भाग ले सकें। नेक्स्ट है एक उद्योग में एक संघ, यानी एक जो उद्योग है उसमें एक ही संघ होना चाहिए, अलग-अलग संघ नहीं होने चाहिए। अलग-अलग श्रम संघ होने से वे आपस में ही प्रतिस्पर्धा कर लेते हैं और श्रमिकों के हितों को रक्षा करना वो भूल जाते हैं। वीवी गिरी ने कहते हैं कि एक सुदृढ़ श्रम संघ के लिए श्रम संघों के बाहुल्यों को कम करना होगा और यह तभी संभव है जब एक उद्योग में एक से अधिक संघ नहीं होना चाहिए। इससे श्रम संघों की सामूहिक सौदाकारी शक्ति मजबूत होगी, इससे श्रमिकों में एकता होगी तथा श्रमिकों और मालिकों के आपसी संबंध मधुर होंगे। नेक्स्ट है कोषों की पर्याप्तता। भारतीय श्रम संघों की वित्तीय स्थिति कमज़ोर है क्योंकि सदस्यों द्वारा जो चंदा है वो नियमित रूप से नहीं दिया जाता तथा चंदे की जो दर है वो भी बहुत कम होती है। इसलिए श्रम संघ की जो वित्तीय स्थिति है वो सुदृढ़ करने के लिए जो वर्तमान में जो चंदे की दर है उसमें वृद्धि करनी चाहिए। साथ ही श्रमिकों से चंदा नियमित रूप से लिया जाना चाहिए। इसके साथ ही आय में वृद्धि होते ही श्रम संघ की सदस्यता में भी वृद्धि करनी चाहिए।
इस प्रकार हम देखते हैं कि एक सुदृढ़ श्रम संघ की आवश्यकता पर बल देते हुए प्रोफेसर आर सी सक्सेना लिखते हैं कि श्रमिकों के हितों की रक्षा करने और उत्पादन के लक्ष्यों को पूरा करने के लिए एक सुदृढ़ श्रम संघ आंदोलन आवश्यक है। सभी कठिनाइयों पर विजय प्राप्त करने और स्वस्थ श्रम संघ के विकास के लिए हमें गंभीर प्रयास करने चाहिए, जिससे कि औद्योगिक शांति, श्रमिकों की कार्यकुशलता और देश में अधिक उत्पादन हो सके। धन्यवाद। अपना बहुत ध्यान रखिए और कोविड गाइडलाइन का पालन करिए। आपका दिन शुभ हो।